राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Nitin Deol में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गेहूं की फसल का रिकॉर्ड तोड़ उत्पादन किस तरीके से निकाल सकते हैं। 30 से लेकर 35 कुंटल प्रति एकड़ की जो हम औसतन उपज होती है हमारी गेहूं की फसल की, इसे हम किस तरीके से निकाल सकते हैं। ऐसा इस समय पर हमें अपनी गेहूं की फसल के अंदर कौन सा टॉनिक देना चाहिए, कौन सा स्प्रे करना चाहिए, कौन सा खाद डालना चाहिए, जिससे कि किसान भाइयों हमारी जो गेहूं की फसल है उस पर कोई रोग भी ना लगे और हमारी जो गेहूं की बालियां हों वह आने वाले टाइम में बहुत ही अच्छी आएँ, बहुत ही बढ़िया उनके अंदर दाना भर करके आए और ज़्यादा उत्पादन हम अपनी गेहूं की फसल से निकाल पाएँ। किसान भाइयों, इस वीडियो को आप पूरा देखें तभी आप एक सही और अच्छी जानकारी ले पाएंगे। वीडियो बहुत ही शानदार है, इसलिए वीडियो को पूरा देखना ना भूलें। यदि आपके कुछ प्रश्न हैं तो आप at the rate Nitin Deol या फिर हैश टैग Nitin Deol करके अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। आपके सभी सवालों का जवाब तुरंत ही देने की कोशिश की जाएगी। यदि आप टेलीग्राम पर मुझे कोई मैसेज करते हैं तो टेलीग्राम का नंबर triple nine triple seven four double eight seven है। ये आप टेलीग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं या फिर मुझे WhatsApp पे भी मैसेज कर सकते हैं। शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। किसान भाइयों, मैं आज इस वीडियो में आपको दो स्प्रे के बारे में बताने वाला हूं। यदि आप इन दोनों स्प्रे की सही डोज जो मैं आपको इसमें बताऊंगा उसी तरीके से लगाते हैं तो आपकी जो गेहूं की फसल होगी ना ही तो उसके अंदर कोई भी फंगस का अटैक होगा, आपकी फसल फंगस से बिल्कुल बची हुई रहेगी। क्योंकि इस समय पर किसान भाइयों की फसलों में दिक्कत आ रही है कि उनके खेत के अंदर फंगस बहुत ज़्यादा लग रही है और फंगस से बचने के लिए आपको क्या करना है उसके बारे में मैं इसमें बताने वाला हूं। और दूसरा किसान भाइयों, आपको दूसरा ऐसा कौन सा स्प्रे अपनी गेहूं की फसल के अंदर यूज करना है जिससे कि जो गेहूं की बालियां हैं यह अच्छी तरह से भराव दे सकें, अच्छी तरह से इनके अंदर दाना जो है भर सके और बहुत अच्छा उत्पादन आप निकाल सकें। तो किसान भाइयों, इसके लिए आपको दो स्प्रे का उपयोग इस समय पर करना है। लगभग आपको 150 लीटर पानी की आवश्यकता होगी। इन दोनों स्प्रे की डोज भी मैं आपको बताने वाला हूं, इसकी कीमत भी बताने वाला हूं, पूरी जानकारी मैं इसमें आपको दूंगा। किसान भाइयों, पहला जो स्प्रे है, पहला स्प्रे आपको लेना है प्रोपिनिब 70% डब्ल्यू पी में। आपको स्क्रीन पर 2 से 3 इमेजेस दिखाई देंगी, इनमें से आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। इसे आप एंट्राकोल के नाम से भी ले सकते हैं, प्रभव के नाम से भी ले सकते हैं और प्रोपिनिब के नाम से भी आप इसे ले सकते हैं। किसान भाइयों, इसकी जो मात्रा आपको लेनी है वो 300 से लेकर लगभग 350 एम एल प्रति 150 लीटर पानी के अंदर आपको इसे डालना है। यानी कि एक एकड़ खेत की मैं पूरी ये डोज आपको बता रहा हूं। एक एकड़ खेत यदि आपका है तो आपको 300 एम एल की इसकी आवश्यकता पड़ने वाली है। ये किसान भाइयों एक कॉन्टैक्ट फंगिसाइड है जो आपकी फसल के अंदर किसी भी तरह के फंगस को लगने से रोकेगा और आपकी फसल जो है फंगस रहित रहेगी, जिससे कि आपकी फसल अच्छा उत्पादन निकाल करके दे पाएगी। किसान भाइयों, दूसरा जो टॉनिक है, दूसरा टॉनिक है हमारा, आपको लेना है पीजीआर टॉनिक। पीजीआर टॉनिक का मतलब होता है प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर, यानी कि ये आपका जो पौधा होता है, पौध की जो हमारी मतलब फिजूल की जो हमारी बढ़वार होती है, जो ग्रोथ हो रही होती है तेजी के साथ, उस ग्रोथ को ये रोक देता है और हमारी पूरी ताकत जो है फिर बालियों पर लगनी, फूलों पर लगनी, फलों पर लगनी शुरू हो जाती है। इसके लिए किसान भाइयों आप लिहोसिन का उपयोग कर सकते हैं या फिर आप घरडा कंपनी के चमत्कार का उपयोग कर सकते हैं या फिर आप किसी और तरह के पीजीआर टॉनिक को भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैं पीजीआर टॉनिक जो आपका लिहोसिन है वो घरडा है, इन दोनों की मात्रा के बारे में बता रहा हूं। लिहोसिन की मात्रा किसान भाइयों आपको लगभग 250 ml प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। इसको भी आपको लगभग 150 लीटर पानी के अंदर ही मिक्स करना है। यदि मैं घरडा के चमत्कार की बात करूं तो किसान भाइयों इसकी मात्रा आपको 350 ml प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। यह भी किसान भाइयों 150 लीटर पानी के अंदर ही मिक्स करना होता है। किसान भाइयों चाहें तो आप प्रोपिनिब ले लीजिए। प्रोपिनिब लेना है आपको सत्तर परसेंट डब्ल्यू पी में तीन सौ एम एल और इसके साथ में किसान भाइयों या तो आप लिहोसिन लें या फिर आप घरडा का चमत्कार लें, इन दोनों में से किसी एक को लेना है। उसकी मात्रा लेनी है 250 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। इन दोनों को आपको मिक्स कर लेना है डेढ़ सौ लीटर पानी के अंदर और उसके बाद अपनी गेहूं की फसल पर आपको इसका स्प्रे कर देना है। किसान भाइयों आपकी गेहूं की फसल के अंदर बहुत ही शानदार लाजवाब रिजल्ट निकल करके मिलेंगे आपको। अब मैं बता दूं आपको कि इसकी कीमत क्या है, किसका कितना खर्चा आपकी फसल में आने वाला है। तो किसान भाइयों प्रोपिनिब जो मैं टेक्निकल आपको बता रहा हूं, जो आपको एंट्राकोल के नाम से मिल जाएगा, इसकी जो कीमत आती है लगभग ये सात सौ रुपए प्रति लीटर के हिसाब से आपको मार्केट में मिल जाता है। यानी कि एक एकड़ के खर्च की बात यदि मैं करूं तो दो सौ दस रुपए का खर्चा आपका प्रोपिनिब का आएगा। और किसान भाई जो पीजीआर टॉनिक के बारे में मैंने आपको बताया, ये जो लगभग लिहोसिन एक हजार रुपए प्रति लीटर के हिसाब से आपको मार्केट में मिल जाएगा। इसका खर्चा दो सौ पचास रुपए प्रति एकड़ के हिसाब से आएगा। यानी कि टोटल मिलाकर के चार सौ पचास से लेकर चार सौ साठ रुपए प्रति एकड़ में आपकी गेहूं की फसल फंगस से भी बच जाएगी और जो बेवजह की जो हमारी ग्रोथ हमारी गेहूं की फसल की बढ़ रही है, जो पूरी ताकत हमारा खेत गेहूं की बढ़वार में लगा रहा है, वह गेहूं की बढ़वार में ना लग करके गेहूं की बालियों में, गेहूं के दानों में लगेगी, जिससे कि हम आने वाले टाइम में एक अच्छा रिकॉर्ड तोड़ उत्पादन निकाल पाएंगे। उम्मीद है किसान भाइयों मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूं। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए राम राम जी।